वेल्कम गाइस वेल्कम तो माई यूटीब चैनल योगा एंड फिटनेस टिप्स हमने लास्ट वीडियो में सीखा कैसे हम बैली फैट और साइट फैट कम कर सकते हैं विद उत्तान पाद आसन सर्वांग आसन चकर आसन और धनुरासन से आज हम सीखेंगे कि हम अपनी मसल्स को इसicana कर सकते हैं वारर अपने श्चोल्डर की मसल्स को कैसे स्ट्रॉ कर सकते हैं तो इसमें आज मैं बताने वाला हूँ और अपको बकासन से अपने हातों पे स्टेंद करनी होती है पूरी बाडि पीलुड़ी का अधा प्र पोठी Arms power, shoulder power, आपकी strong होती है, back pain आपका खतम हो जाता है, क्योंकि back stretch होती है, तो back pain आपका बिलकुल खतम हो जाता है, इसका जो rule है, वो आप ध्यान से देखिए, जो इसका तरीका है, इसमें मायन में concentration बहुत जौदा जरूदी है, चलिए करके दिखाते हैं, आपको सबसे पहले बैट जाना है, और फिर अपने हातों को fix करना है, एक फीट की दूरी पर, दूरी एक फीट से जादा नहीं होनी चीके, और सबसे में चीज है, इसमें आपका concentration बहुत ज़्यादा चाहिए, आपको एक triangle में assume करना है, कि याँ triangle है, triangle starting में आप बना सकते हो, कुछ यहाँ पर, आप बना के अपना line माना सकते हो, और triangle का main उपर वाला point है, उस पर आपको concentrate करना है, आपको कहीं और नहीं सोचना कुछ भी, कहीं और नहीं देगना, सिर्फ triangle के उपर वाले point है, और जो नीचे, triangle के जो नीचे point है, उन पर आपको हात रखना है, पहले आपने हात अपने set कर अपने अपने आपके गुटने आपके बदल में, या काथ में रखने होगो, सार्टिंग में आपको एक पैर उपर लेगे जाना है, क्योंकि अभी आप स्टार्ट करोगे, फर्स टेम पर बड़ी मुश्किल होगी, किसी की help ले सकते हो, पंजो पर आने के बाद, triangle के step पर focus क सबसे पहले एक पैर उपर, बैल लो सब, वापस, स्टार्टिंग में आपको 5 सेकिंड, 10 सेकिंड ही करने है, प्रैक्टिस जब प्रैक्टिस बढ़ जाए, तो 30 सेकिंड तक होल गरिये, आपको इसके, इसमें आपको फाइदा होगा, आपकी arms strong हो जाएगी, muscles strong होगी, shoulder की muscles आपकी strong होगी, और back pain आपका बिलकुल खदम हो जाएगा, और पूरी body आप बैलन्स करना, आपको हातों पर पूरी body की fitness के लिए है, और mind को एक, mind को एकदम stable, concentrate करके एकदम, आपको relax feel चैनल को like and subscribe जरूर कर दें, ताकि notification आपको immediate मिल जाए, thank you